हमारे जीवन में किसी भी चीज़ की अधिकता अच्छी नहीं होती। जीवन रूपी जो गाड़ी है इसे एक ऑप्टिमम स्पीड चाहिए, ना बहुत हाई स्पीड ना स्लो स्पीड, ऑप्टिमम। ये Bad Habit स्पेशली सभी में होता है, ऑलमोस्ट सभी मिथुन राशि में होता है, किसी में कम होता है किसी में ज़्यादा होता है। अगर इस Bad Habit को आप अपने will power से ठीक करते हैं, अपने कुछ मित्र या सहयोगियों के सहयोग से इसको ठीक करते हैं, तो आपका जो जीवन है, आपकी जो लाइफ है, वो कहीं न कहीं two x, three x, four x, ten x तक बहुत फास्टर हो सकती है, बहुत अच्छा हो सकता है। आपके लाइफ में प्रॉस्पेरिटी एंड जो भी आपको चाहिए वो हर चीज़ें मिल सकता है, क्योंकि आपके जीवन में जो Bad Habit है उसको आपने रिड्यूस कर दिया अपने will power से। वैसे तो हर एक जन्म राशि में अपनी कुछ उनकी खूबियाँ होती हैं, कुछ अच्छाई होती है, लेकिन उनके अंदर कुछ बुराई भी होती है। वो जो बुराई होती है जिसे हम Bad Habit कहते हैं, उस वजह से जातक का जो प्रोग्रेस होता है वो कहीं न कहीं बाधित होता है, रुक जाता है। आज हम बात करेंगे मिथुन राशि के बारे में कि मिथुन राशि में आखिर वो कौन से सात प्रकार के Bad Habit है जिससे उनका जीवन की जो गाड़ी है वो ऑप्टिमम लेवल पर नहीं है। नमस्कार दर्शकों, Satyamedha Divine Meditation में आपका मैं स्वागत करता हूं। मैं अशोक भारद्वाज आज आपके लिए Gemini के Bad Habit के बारे में कुछ क्लू या कुछ पॉइंट लाया हूं विथ Pro Tip. तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर वन, Gemini मिथुन राशि का स्वामी बुध होता है और बुध बुद्धि के लिए जाना जाता है। बुध मिथुन राशि का स्वामी होने की वजह से जो मिथुन राशि के जातक होते हैं ज़्यादा से ज़्यादा हाजिर जवाबी होती हैं, बुद्धिमान होते हैं, व्यंग करते हैं, यानी लोगों पर ज़्यादा कमेंट करते हैं और इनका यह व्यंग इनके बुद्धिमत्ता के कारण होता है। ज़्यादा से ज़्यादा ये किसी पर व्यंग करते हैं तो इससे इनके जो नियर एंड डियर में लोग होते हैं वह इनसे धीरे-धीरे दूरी बनाने लगते हैं। तो इसके लिए Pro Tip क्या है कि आप किसी भी का बहुत ज़्यादा अति मत करें। हाजिर जवाबी हैं तो उसमें आप किसी का बहुत ज़्यादा किसी पर कमेंट न करें, टिप्पणियाँ न करें या किसी पर व्यंग न करें। तो यह व्यंग के लिए जाने जाते हैं। नंबर टू, बैड लिसनर। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, बैड लिसनर, यानी ये सुनने में इनको बहुत तकलीफ होती है और यह आदत अगर इनकी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, इनका जो सैचुरेशन लेवल है बहुत मैक्सिमम हो जाता है, तो ऐसे कंडीशन में कोई भी व्यक्ति इनके साथ कंफर्ट नहीं होता है। तो ये बैड लिसन की लिसनर की तरह ये एक्ट करते हैं, यानी सुनने में इनकी रुचि बहुत कम होती है। अगर यह लेवल इनके जीवन में बढ़ता जा रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा हो रहा है, तो इन्हें ठीक करने का समय है, इसे इनको ठीक करना होगा। इनके लिए Pro Tip क्या है?
बोलने से पहले सोचें, यानी सुनने का प्रयास करें। सुनेंगे तो आप लोगों के बारे में कुछ ज़्यादा समझ पाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शांत रहने या चुप रहने का कोशिश करें जब भी कन्वर्सेशन होता है। लेकिन ये रहेंगे कैसे, क्योंकि ये तो इनका Bad Habit है। इस Bad Habit को ओवरकम करने के लिए, इम्प्रूव करने के लिए मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको बताया है will power की ज़रूरत होती है। नंबर थ्री, जल्दी ऊब जाना, बोर हो जाना। ये बुद्धिमान ज़्यादा होते हैं। बुध के कारण अगर बुध इनके कुंडली में अच्छे जगह प्लेस होता है तो इस प्रकार से ये ज़्यादा छोटी हो या बड़ी चीज़ें, दोनों प्रकार की चीज़ों को बहुत जल्दी सीख जाते हैं और उसके बाद उस कार्य में इनकी रुचि नहीं रहती है। एक उदाहरण लेते हैं, किसी भी प्रकार के ये सामान या कोई भी चीज़ें, स्टफ, एनी काइंड ऑफ ये चीज़ खरीदते हैं, एक वीडियो गेम ही ले लें, ये खरीदते हैं लेकिन वो बहुत ज़्यादा उसमें इंजॉय नहीं करते, बहुत जल्दी बोर हो जाते हैं। रिश्तों में भी इनका ऐसा ही होता है, रिश्ते बहुत जल्दी बना लेते हैं अपनी चतुराई की वजह से, अपने प्रेम या अपनी इंटीमेसी की वजह से, लेकिन वो बहुत दिन तक नहीं टिक पाता है, बहुत जल्दी ये रिश्तों से बोर होने लगते हैं। आइए जान लेते हैं इसका PRO TIP क्या है। बोर होना किसी भी समस्या का Solution नहीं है। आप सबसे पहले उसको स्थान दीजिए, स्पेस दीजिए, उसके बाद उसके बारे में थॉट प्रोसेस करिए, सोचिए और उसको एक स्मूथ प्रोसेस से उसको ले चलिए, न कि बोर होना, क्योंकि बोर होने से आप अपनी समस्याएं और बढ़ाएंगे। फोर्थ Bad Habit है मिथुन राशि के लिए गॉसिप। जी हाँ, बहुत ज़्यादा ये गॉसिप करते हैं। इस वजह से इनके जो नियर एंड डियर होते हैं काफ़ी ज़्यादा ऑकवर्ड फील करते हैं, बहुत ही ज़्यादा वो मीन्स अनसिचुएशनल फील करते हैं। वजह है इनका ज़्यादा से ज़्यादा गॉसिप करना। इनके लाइफ स्टाइल में यह इतना ज़्यादा होता है कि यूं ही चलते किसी से भी ये गॉसिप करते हैं, बातचीत करने लगते हैं, कभी-कभी अननेसेसरी बात करते हैं। तो गॉसिप की वजह से बहुत ज़्यादा लोग जो इनके साथ में रहते हैं, इनके नियर एंड डियर में रहते हैं, वो इनसे पीछा तक छुड़ाने लगते हैं और धीरे-धीरे इनके जो अपने लोग होते हैं इनसे दूर चल जाते हैं। चल हट, बहुत ज़्यादा बात करता है तू, यानी गॉसिप इनका इस प्रकार का एक Bad Habit है। क्योंकि इसकी लेवल ये बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, सैचुरेट हो चुकी है ये, तो डेफिनेटली इसे काइंड ऑफ Bad Habit. आइए जान लेते हैं इसका PRO TIP क्या है। इसका PRO TIP है कभी-कभी अपने मुंह को चुप रखें, शट, यानी अपने माउथ को साइलेंट रखें, आप शांत रहें। ऐसी स्थिति में जब भी कहीं अगर बातचीत करना हो, जब आपको ज़रूरत महसूस हो तब आप बात करें, या कोई पूछा जाए तब उसका आप उत्तर दें। हमेशा बात करना अच्छा नहीं होता है। जैसा कि मैंने शुरुआत में बताया कि कोई भी चीज़ बहुत ज़्यादा अगर होती है आपके जीवन में, घटित हो रही है, घटना में आ रही है, तो निश्चित तौर पर वह एक Bad Habit का शक्ल जरूर लगी। आइए बात कर लेते हैं पांचवें Bad Habit. मिथुन राशि ड्वेल साइन है, जैसा कि आप देख सकते हैं ड्वेल साइन। ड्वेल साइन का मतलब है कि इनका जो बिहेवियर है, इनका जो मूड है, स्विम करता है। जी हाँ, फिकल माइंड के होते हैं। इनका जो माइंड है ये बहुत जल्दी चेंज होता है, इनका मूड बहुत जल्दी चेंज होता है। और यह मूड जो चेंज हो रहा है, अगर ये इनका इस पर नियंत्रण नहीं है, उस पर वो कंट्रोल नहीं करते हैं, तो इनकी Bad Habit के रूप में हो जाता है। इनका ये Bad Habit बन जाता है। बहुत जल्दी अपने मूड को ये फ्रिक्वेंट चेंज करते हैं और बहुत जल्दी उदास हो जाते हैं, बहुत जल्दी बोर हो जाते हैं। आइए जानते हैं इसका PRO Tip क्या है। कुछ प्राणायाम करिए, मेडिटेशन करिए, जिससे आपका ये जो बहुत ही जल्दी स्विम होता है मूड, उससे आपको किसी एक विषय वस्तु पर, किसी एक पॉइंट पर आपको फोकस करने के शक्ति आ जाएगी। आइए छठे Bad Habit के बारे में बात करते हैं। यह ज़्यादा से ज़्यादा लेट हो जाते हैं। कोई मीटिंग हो, ऑफिस मीटिंग हो या फिर कहीं किसी के यहाँ जाना हो, तो ऐसा देखा गया है कि मिथुन राशि के लोग अपनी यात्रा में लेट हो जाते हैं या फिर ये बहुत जल्दी डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। इनका जो मूड है वो एक जगह स्थिर नहीं रहता, यानी ये डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। इनके अंदर डिस्ट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होता है, इनको कंसंट्रेट कर पाना बड़ा मुश्किल होता है। आप अपने काम से प्रेम करिए, यानी जो भी आपका वर्क है, जो भी आपकी ड्यूटी है, आप उसको समझिए और अच्छे तरीके से उस पर फोकस होने की कोशिश करिए। हर एक वो आइडिया लीजिए जिससे आप ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कर सकते हैं। कुछ मेडिटेशन करिए, प्राणायाम करिए, इससे आपका कंसंट्रेशन पावर बढ़ेगा। अगर आपका कंसंट्रेशन पावर बढ़ेगा तो आपके अंदर will power आएगा और उस will power से आप अपनी इस फ्रिक्वेंट डिस्ट्रैक्शन जो आपके मूड में होता है आप उसको चेंज कर पाएंगे और आप बहुत आगे ऊंचाइयों तक जा। मिथुन राशि का सातवां Bad Habit है झगड़ालू नेचर, यानी इनको किसी छोटी से छोटी बात को बड़ा बनाना और उसमें एक झगड़ा उत्पन्न करने में इनको आनंद आता है। और इस चीज़ से इनके जो अपने नियर एंड डियर होते हैं, नज़दीक के लोग होते हैं, वो इनसे दूरियां बनाना शुरू कर देते हैं। तो ऐसे कंडीशन में आपके लिए PRO Tip क्या होगा कि आप किसी भी छोटी बात को बहुत ज़्यादा बड़ा न बनाएं, बड़ी बातों को बहुत ज़्यादा छोटा न करें, यानी उसके बीच में ऑप्टिमम लेवल पर है। ऑप्टिमम लेवल से मतलब तात्पर्य ये है कि आप जो भी चीज़ें जिसकी जितनी इंपॉर्टेंस है उसको उतना इंपॉर्टेंस दें, और बीच में अगर कहीं कोई बात तुल पकड़ने वाली है उस तो उसमें अपनी अनुपस्थिति कर लें, यानी आप वहाँ एब्सेंट हो जाएं। Because आप अगर उपस्थित रहेंगे तो निश्चित तौर पर आपको आनंद आएगा और इससे लोगों का बुरा होगा और लोग आपसे दूरियां बनाएंगे। आठवां Bad Habit, अपने एनालिसिस में ऐसा देखने को आया है, बहुत सारे जो केस स्टडी है उसको देखने पर एक पता चला है जो मिथुन राशि के लोग होते हैं उनके अंदर एक कॉमन Bad Habit होती है, वो है बेचैनी की। वैसे कि अगर आपकी जो कुंडली है, आपका जो चार्ट है, उसके अनुसार तो अगर मून का, केतु का, राहु का प्लेसमेंट अगर अच्छा नहीं होता तो भी बेचैनी होती है, लेकिन मिथुन राशि इन जनरल इनको बेचैनी की समस्या ज़्यादा रहती है। कभी-कभी इनकी बेचैनी इतनी बढ़ जाती है, ऐसा लगता है जैसे दुनिया का सारा बोझ इन पर रखा हुआ है। अपने आप को बहुत बोर फील करते हैं, बहुत टायर्ड फील करते हैं। तो इसका PRO TIP क्या है? अगर आप मिथुन राशि के हैं तो आपको इतना ज़्यादा बोर्ड नहीं फील करना है, इतना ज़्यादा आपको ऐसा नहीं फील करना है कि आप बहुत बेचैन हो रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा you lose your patience. जैसा कि मैंने अपने पिछली वीडियो में बताया था कि जो हमारे टॉरस राशि है, यानी जिसे हम वृष राशि कहते हैं, वृष राशि का बहुत ही ज़्यादा धैर्य होता है और वहीं पर मिथुन राशि में इनमें धैर्य नहीं होता है, बहुत जल्दी बेचैन हो जाते हैं। तो इसके लिए PRO TIP क्या है? आप ज़्यादा से ज़्यादा पेशेंस रखने के साथ साथ आप चीज़ों को समझिए, कहाँ पर पेशेंस रखना है, कहाँ पर नहीं रखना है, कहाँ पर बेचैन होना है। यानी अपने लाइफ की जो व्हीकल है, जो गाड़ी है, कार है, उसको ऑप्टिमम लेवल पर आप उसको ड्राइव करिए। This is your life. नवा Bad Habit है दे लव चेंज, यानी जो चेंज होता है ये उसे पसंद करते हैं, जो चेंजिंग है ये उसका स्वागत करते हैं, welcome करते हैं। क्यों? चूँकि ड्वेल साइन नेचर है और इसका लॉर्ड कौन है? मरकरी। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि जो टॉरस है, वृष राशि, वृष राशि के अंदर फियर होता है चेंज का, लेकिन मिथुन राशि वालों के लिए ये फियर नहीं, दे लव, यानी इनको चेंज करना ज़्यादा अच्छा होता है। यहाँ पर आपके लिए PRO TIP है, अगर आप ये चेंज ज़्यादा फ्रिक्वेंटली चेंज कर रहे हैं, बहुत सारे चेंज है, आप घर चेंज कर रहे हैं बहुत जल्दी, आप बहुत जल्दी गाड़ी चेंज कर रहे हैं, ड्रेस चेंज कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, अगर जीवन की जो एसेंशियल चीज़ हैं अगर उन्हें आप फ्रिक्वेंटली चेंज कर रहे हैं, एक्सेस हो रहा है, तो निश्चित तौर पर आपके सामने समस्याएँ ऑटोमेटिक उत्पन्न होंगी, क्रिएट होंगी। उसको सॉल्व करने के लिए PRO TIP क्या है? जो चेंज एसेंशियल हो सिर्फ उसी को करें। हर एक चेंज का welcome करें, अपने थॉट में चेंज लाएं और अपने आदतों में चेंज लाएं अपने will power से। बात कर लेते हैं अब दसवें Bad Habit के बारे में। मिथुन राशि के लिए दसवां Bad Habit है इनका ओवर थिंकिंग, ओवर रिएक्टिंग या फिर किसी के ऊपर ओवर कमेंट। तो अगर आप ओवर रिएक्ट कर रहे हैं या फिर ओवर थिंक कर रहे हैं तो किसी छोटे से छोटे समस्या को आप बहुत बड़ा इनलार्ज कर देंगे, एम्पलीफाई कर देंगे। इससे समस्या आपके सामने बहुत बड़ा विकराल रूप खड़ी होगी और आप ये समझ नहीं पाएंगे कि ये क्या हो रहा है। ऐसे कंडीशन में आपके लिए PRO TIP ये है कि आप किसी भी चीज़ को उतना ही सोचिए जितने के लायक है वो, यानी जितनी उसका अमाउंट है। अपने जीवन में थिंकिंग का सैचुरेशन बहुत ज़्यादा नहीं करना है, इससे कहीं न कहीं आप पीड़ित होंगे। आज मिथुन राशि के बारे में हमने 10 Bad Habit के बारे में आपसे डिस्कस किया। ये Bad Habit स्पेशली सभी में होता है, ऑलमोस्ट सभी मिथुन राशि में होता है, किसी में कम होता है, किसी में ज़्यादा होता है। अगर इस Bad Habit को आप अपने will power से ठीक करते हैं, अपने कुछ मित्र या सहयोगियों के सहयोग से इसको ठीक करते हैं, तो आपका जो जीवन है, आपकी जो लाइफ है, वो कहीं न कहीं two X, three X, four X, ten X तक बहुत फास्टर हो सकती है, बहुत अच्छा हो सकता है। आपके लाइफ में प्रॉस्पेरिटी एंड जो भी आपको चाहिए वो हर चीज़ें मिल सकता है, क्योंकि आपके जीवन में जो Bad Habit है उसको आपने रिड्यूस कर दिया अपने will power से।
अपने अगले वीडियो में हम बात करेंगे कैंसर के बारे में। कैंसर रोग के बारे में नहीं, कैंसर का मतलब कर्क राशि के बारे में। तो कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा, यानी कर्क राशि में कौन से ऐसे दस प्रकार के अवगुण होते हैं जिससे उनका जीवन पीछे जा रहा है, उन्हें पता नहीं है। बने रहिए हमारे चैनल पर और आप अपना एक इम्पॉर्टेंट सजेशन या इम्पॉर्टेंट फीडबैक कमेंट हमारे कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। इसके साथ ही साथ अगर आप कर्क राशि के हैं तो हमारे अगले वीडियो का इंतज़ार करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।